कैलाश परवत के कई ऐसे रहस्य हैं जो आज तक छुपे हुए हैं लेकिन नासा ने कैलाश परवत पर कुछ ऐसा देख लिया है जिस पर विश्वास कर पाना ना मुम्किन है और उसे देखने के बाद आप ही अचमभित रहने वाले हैं इसलिए वीडियो के अंध तक अवश् चीन ने कैलाश परवत पर हेलिकॉप्टर भेजने की कोशिश की थी और दुनिया की सबसे बड़ी स्पेस एजेंसी नासा ने गूगल अर्थ के अडवांस सैटलाइट को कैलाश परवत पर केंद्रित करके रिसर्च करने की कोशिश की थी और जो सच्चाई सामने आई उसन तो आखिर क्यों कोई कैलाश परवत नहीं चड़ पाता और कैलाश परवत की तस्वीरों में ऐसा क्या था जिसने नासा के वैज्ञानिकों की नींदे हराम कर रख दी। साक्षात ईश्वर है। शायद इसी लिए आज तक न तो कोई परवतारों ही इस परवत पर चड़ पाया है और ना ही कोई हेलिकॉप्टर उसकी छोटी तक पहुँच पाया है। इसके अलावा जो वैज्ञानिक लोगों की धार्मिक भावनाओं को विज्ञान के सहारे चुन है और वो आज भी अपने परिवार के साथ कैलाश परवत पर रहते हैं। इसके अलावा शास्त्रों के अनुसार कुबेर की नगरी भी कैलाश परवत पर ही स्थित है। वहीं चीन के तिबबत में रहने वाले बौध धर्म गुरूओं का ऐसा मानना है कि कैलाश परवत पर बुद्ध भगवान की अलौकिक रूप में दम चूक रहा करते थे। वहीं भारत के जैन धर्म के लोग की मान्यता है कि उनके प्रथम तीर्थंकर आरश पदेव को कैलाश पर निर्वान की प्राप्ती हुई थी। यहां तक कि हिंदु धर्म के सबसे बड़े ग्रंत महा भ भारत में कहा गया है कि अपनी बीवी द्रौपदी के साथ पांडव भायों ने भी मुक्ती के लिए कैलाश परवत की चढ़ाई की थी। क्योंकि इसे स्वर्ग लोग का प्रवेश द्वार माना जाता है। इन सभी धार्मिक मान्यताओं को सुनकर आप तो समझ चुके कि कैलाश परवत इस दुनिया के सबसे पवित्र स्थानों में से एक है। इसलिए इस पवित्र स्थान पर आज तक कलियुक के श्राप से मनुष्य चढ़ाई नहीं कर पाते। और परवत की छोटी सिर्फ वहीं पहुँच सकता है जो आत्मिक और शारीरिक तोर पर आध्या इस दुनिया की मोह माया को त्यागना जरूरी है। कैलाश परवत का सबसे बड़ा रहस्य यह है कि जहां दुनिया के सबसे उंचे परवत माउंट एवरिस्ट की छोटी पर आज तक चार हजार से भी ज्यादा लोग पहुँच चुके हैं, लेकिन कैलाश परवत पर आज त तरीके से मौत हो जाती है। कहा जाता है कि कैलाश परवत की चारों ओर अलोकिक शक्ति का प्रवाह है और कैलाश के आसपास तपस्वी गुरू आज भी टेलीपैथी के जरिये आध्यात्मिक गुरूं से प्रार्थना करते हैं। कैलाश परवत वो जगह है जहां से गंगा नदी बहती है। वहीं यहां पर गंगा नदी के अलावा भी ब्रह्मपुत्र, सतलज, करनाली और सिंध नदी भी बहती है। जो सिर्फ भारत ही नहीं बलकि बांगलादेश, पाकिस्तान और चीन तक को भी पीने लायक पानी पहुँचाती है। पिरामिट जैसे दिखने वाले परवत मौझूद है, जिसके बीचों बीच कैलाश परवत खड़ा है, जिसकी छोटी 6,638 मीटर उंची है। दूर से देखने पर कैलाश परवत का आकार बिलकुल शिवलिंग जैसा लगता है, जो चारों तरफ बर्फ से ढकी हुई है। अन जारत की करीब 93,000 वर्ग किलो मीटर जमीन पर कबजा कर लेता है, जिसमें तिबबत के साथ कैलाश परवत भी शामिल था। इस तरह से यह पवित्र स्थल चीन का हिस्सा बन जाता है। कई वैग्यानिकों के मताबिक कैलाश परवत पर कई कीमती धातूँं का खजाना मौझ जूद हो सकता है। इसलिए कैलाश परवत के इलाके में कबजा करने के बाद लालची चीन ने कई बार कैलाश परवत पर चढ़ने की कोशिश की। लेकिन चीन को हमेशा नाकामी मिली और लगातार मिल रही असफलताओं के बाद 2001 में चीन ने स्पेन और रशिया के साइंट परवतारोहियों की स्कीम के वरिष्ठ सदस्य करनल आर सी विलसन ने कहा कि जब हम कैलाश परवत पर चढ़ने की कोशिश कर रहे थे तब जो आसमान पहले पूरी तरह से साफ था वहां से अचानक तेजी से बर्फ गिरने लगी। और परवत की चोटी पर जाने का सीधा रा आगे जाने की कोशिश कर रहे थे उनका दिल जोरों से धड़क रहा था और घबराहट भी हो रही थी और आगे जाने के लिए दिल नहीं मान रहा था इसलिए कैलाश चढ़ने गए वो सभी लोग वापस नीचे आ गए जब चीन ने देखा कि कोई इनसान कैलाश परवत पर चढ़ नहीं पा रहा है तो उसने कैलाश परवत की छोटी पर हेलिकॉप्टर भेजने का निर्णे लिया हालांकि हेलिकॉप्टर और एरो प्लेन को कैलाश परवत के उपर उड़ने की सख्त मना ही है क्योंकि कई बार अचानक से यहां का मौसम इतना खराब हो जाता है कि को कोई भी हवाई जहाज इस इलाके में टिक नहीं पाएगा लेकिन कई दिनों तक मौसम की रिसर्च करने के बाद एक दिन साफ आसमान में चीन ने अपने हेलिकॉप्टर को कैलाश परवत की ओर रवाना किया मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हेलिकॉप्टर पर बैठे लोगों ने जब उडान भरी तो शुरुवात में उन्हें कैलाश परवत के मनमुक्त करने वाले सुन्दर नजारे दिख रहे थे उन्हें लग रहा था कि अगर सब कुछ इसी तरह चलता रहा तो वह कैलाश की छोटी पर अपने हेलिकॉप्टर को पहुँचा देंगे लेकिन हेलिकॉप्टर में बैठ कर जिन नजारों का मज़ा ले रहे थे वह कुछ ही मिनटों में इनके लिए बड़ी सजा बन गए लेकिन ये तो कुछ भी नहीं था क्योंकि उपर का माहौल और भी ज्यादा डरावना था दरसल आस्मान में इतने घने बादल थे कि मानों वह हेलिकॉप्टर को निगलने वाले हैं मगर ये लोग हिम्मत करके अपने हेलिकॉप्टर को और ज्यादा उंचाई पर ले गए तभी आस्मान में बिजली खड़कने लगी और बर्फबारी शुरू हो गई इतनी उंचाई पर हवा का प्रेशर भी इतना ज्यादा बढ़ गया था कि हेलिकॉप्टर को कंट्रोल कर पाना बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया था चीन के विज्यानिकों का कहना था कि माउंट कैलाश पर सभी दिशाएं आकर मिलती है जिसकी वजह से दिशा भ्रम में फंस गए थे साथ ही इनके कमपास ने भी काम करना बंद कर दिया था इसलिए उन्होंने अपने सफर को आधे में रोक कर फिर से नीचे आना ही सही समझा और तेजी से धड़क रहे अपने दिल को थाम कर वह धीरे धीरे नीचे वापस आ गए यानि अब चीन समझ चुका था कि इस रहस्यमय परवत पर चठना उनके बस की बात नहीं है चीन की नाकाम्याब कोशिश को देख कर कैलाश परवत को लेकर अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा की उतसुकता काफी ज्यादा बढ़ गई और 2015 में नासा ने अपने सैटलाइट को कैलाश परवत पर पॉइंट करके गूगल से और रिसर्च करना शुरू किया और कैलाश का रहस्य देख नासा के वैध्यानिक भी हक्के बक्के रह गए कैलाश परवत निरीक्षन के बाद, नासा के वैज्ञानिकों ने जो तस्वीरें साज्चा की उसमें हमें कैलाश परवत की एक पर्चाई देखने को मिलती है. जिसे देखकर ऐसा लगता है, मानों को इस परवत की चोटी पर ध्यान की मुद्रा में बैठा है और जिसे ज्यादा तर लोग भगवान शिव कहते हैं वैसे तो इस बात पर यकीन करना काफी मुश्किल है, लेकिन ये सभी तस्वीरें नासा ने खुद शेयर की है और आप चाहे इन तस्वीरों को गूगल पर जाकर देख सकते हैं देवों के देव महादेव के घर कैलाश परवत का वर्णन हिंदू धर्म के वेदों में कुछ इस तरह किया गया है कि एक तरफ से स्पोटिक, दूसरी तरफ से मनिक और तीसरी ओर से सोना और चौथी ओर से नीलम से बना हुआ है और यह धातू आज के समय में अमूल्य माने जाते हैं इस रहस्यमय परवत से जुड़ा एक ग्रह से यह भी है कि कैलाश परवत के आसपास के इलाकों में ओम की ध्वनी सुनाई देती है और वैज्ञानिकों ने इस बात को स्वीकारा है हालांकि वैज्ञानिकों का यह कहना है कि ये ओम जैसी धुन बर्फ के पिघलने की वजह से आती है वैसे आपको क्या लगता है क्या वास्तव में कैलाश परवत भगवान शिव और माता पारवती का निवास स्थान है अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और अपने मित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके और अपने भरोसे मंद चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को आल पर सिलेक्ट करना बिल्कुल ना भूलें मिलते हैं किसी और knowledgeable वीडियो के साथ वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद